नेस्ले के नाम के अलावा अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी का काम भी काफ़ी अच्छा है और सबसे बढ़िया अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी के जो नतीजा है वो आप देख लीजिए, जहां पे बाकी एफएमसीजी कंपनी स्ट्रगल कर रही थी मार्जिन को सस्टेन करने के लिए, इस कंपनी के जो मार्जिन है वो अनुमान से बेहतर रहे थे। आय मुनाफा हर पैमाने पे अगर आप देखेंगे तो अनुमान से बेहतर नंबर से इनफैक्ट ग्रॉस मार्जिन जो है उसमें कंपनी के अच्छा खासा सुधार हुआ था। तो कहीं ना कहीं सबसे पहला ट्रिगर अगर कोई है तो है कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, जो बुरे वक्त में भी अच्छी रही है।
देखिए, मार्जिन आपने कहा कि अनुमान से बेहतर थे, लेकिन वैसे कमजोर थे और काफी सालों से अगर आप ट्रेंड देखें ग्रॉस मार्जिन, एबिटा मार्जिन की बात की जाए तो वहां पर जो है कमजोरी नजर आ रही है और अभी तो इनपुट कॉस्ट का जो इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है, इस बार के जो नतीजे आएंगे पूरी तरीके से जो निश्चित है कि यहाँ पर जो है आपको कंपनी के मार्जिन है यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिल सकती है।
ग्रॉस मार्जिन अच्छे थे, ये बोल रहा हूँ मैं, बढ़ोतरी हुई थी उसमें। <laughs>
इसके अलावा भी अगर आप देखें तो इनके जो एक्सपोर्ट बिजनेस है यहाँ पर काफी लंबे समय से देखें तो लंबा स्लो डाउन चल रहा है, वहां पर परफॉर्मेंस आ नहीं रही है।
देखिए परफॉर्मेंस आ नहीं रही है, लेकिन परफॉर्मेंस आ जाएगी। एक्सपोर्ट में तो सबके दिक्कत है, घरेलू कारोबार देखिए जहाँ से सबसे ज़्यादा कंपनी के रेवेन्यूज आते हैं। और वैसे भी देखिए सबसे इंपॉर्टेंट किसी कंपनी के होती है उस कंपनी के ब्रांड की पोजिशनिंग, और अगर आप इस कंपनी के ब्रांड की पोजिशनिंग देखेंगे तो सबसे बढ़िया है। नूडल्स मार्केट में तो कंपनी जो है वो पूरे तरह से मोनोपोली रखती है। इसके अलावा कंपनी नए प्रोडक्ट्स भी लॉन्च कर रही है। इनफैक्ट हम आशीष बात करते हैं कि इनइलास्टिक डिमांड, और बोलते हैं कि सिगरेट की डिमांड इनइलास्टिक है, लेकिन सबसे अगर इनइलास्टिक डिमांड का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है ना तो नेस्ले की मैगी है।
हम्म।
आप सोचिए, आपको पता है, और चैनल चेक बता देता हूँ, मैगी खाते हो?
हाँ, मैगी खाता हूँ।
छोटा पैकेट कितने का आता है? <laughs> नहीं पता ना।
हाँ।
यही बात है कि कितने का भी आए लेकिन लोग मैगी खाना छोड़ेंगे नहीं। यही सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इसकी इनइलास्टिक डिमांड का। तो डिमांड हमेशा रहेगी, प्राइसिंग ऊपर नीचे होती रहती है।
देखिए बिल्कुल, लेकिन नेस्ले का जो भारतीय कारोबार है ना, ये दूसरे दुनिया के कारोबार से थोड़ा सा अलग है।
हम्म
मैं आपको बताता हूँ, जो नेस्ले वर्ल्ड वाइड अगर आप देखें तो इनका जो पेट केयर डिवीजन है सबकी सब्सिडरीज में है, लेकिन भारत में ये नहीं है।
हम्म
और ये बहुत ही हाई कारोबार वाला ग्रोथ है। यहाँ पर 21% के मार्जिन होते हैं और करीब करीब अगर आप देखें तो 15% सीएजीआर की ग्रोथ से लगातार हर साल ये सेगमेंट बढ़ रहा है।
हम्म।
लेकिन भारत की जो इकाई है नेस्ले की, उसमें ये देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये एक थोड़ा सा जो है थोड़ा नेगेटिव है।
देखिए इन्हीं सब चीज़ों के लिए तो कंपनी कैपेक्स कर रही है। पिछले 10 साल में जो कैपेक्स कंपनी ने किया है, नहीं किया है, वो अगले 2 से 3 साल में कंपनी कैपेक्स करने वाले है और बड़े कैपेक्स के प्लान से कंपनी के, जिसके कारण बड़ा फायदा कंपनी को होगा।
हम्म।
और वैसे भी देखिए अब इकोनॉमी ओपन अप हो चुकी है तो मैगी के स्टॉल्स भी वापस लौट चुके हैं, तो उसका भी बड़ा फायदा मिलेगा कंपनी को।
लेकिन वैल्यूएशन बिल्कुल भी कंफर्ट नहीं देख रहे हैं, क्योंकि अभी भी देखें तो 75 के पी पर मिल रहा है।
हम्म
2006 से लेके अब तक का मीडियन पी देखें तो 46 का है, तो इसके ऊपर कहीं ज्यादा देखने को मिल रहा है। और इनफैक्ट 2005 में जो पी था इसका केवल 30 टाइम्स का था, तो वैल्यूएशन के हिसाब से देखें तो स्टॉक में कंफर्ट नहीं है।
हम्म। देखिए पी कितना भी महंगा हो लेकिन ब्रोकरेज हाउसेस को ये काउंटर हमेशा पसंद आता है। और नमूरा को देख लीजिए, आशीष 75 का पी कह रहे हैं, ये तो 100 के पी पे भी पसंद कर रहे हैं। 21,150 के आसपास का टारगेट इस काउंटर के लिए दे रहे हैं, तो नमूरा सबसे ज़्यादा बुलिश है।
लेकिन नेस्ले ने जो है अंडर परफॉर्म किया अपने पेरेंट को। अगर आप देखें तो इस साल पूरे एक साल में सिर्फ 4.5% का रिटर्न दिया है, लेकिन नेस्ले पेरेंट को देखें तो करीब 18 से 20% की वहां पर तेजी आ गई है।
हम्म।
ब्रोकरेज हाउस की बात करते हैं, मॉर्गन स्टैनली जो है लंबे समय से बेरिश हैं, अभी भी अंडरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हैं 15,712 के लक्ष्य के लिए।